हेलो गाइज, वेलकम बैक, माई नीव ब्लोग में, आप लोगों को प्यारी सी गूड मॉर्निंग, जे स्री राम रादे रादे, तो गाइज, सुबह के बच गया है, नो, और आरुस्पूर अब उनकी पापा, आरुस्पूर गया है, स्कूल, और उनकी पापा भी चली गया ह गर का सारा काम हो गया है, बस खाली बेडरूम ठीक करना था, तो गाइज, मैं सोची कि, आप लोगों से बाते करते करते, बेडरूम भी ठीक कर लूँ, और यह सब कमबल है, गरमी का समय है, आप सोच रहे होंगे, गरमी के समय में कमबल की जरूरत क्या होती, ब्लैंकेट की तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि हम लोगों को AC की बिना नीन नहीं आती है और जब ठंडा लगता है तो हम लोग ब्लैंकेट ओड़ लेते हैं लेकिन AC चलना चाहिए आरुष पूरव सब बच्चे को मतलब रूम एकदम चिल्ड होना चाहिए तो ही हम लोग को नीन आती है वरना नीन भी नहीं आती है और मैं सोची कि घर का सारा काम हो गया है तो आपसे बाते करते करते थोड़ा सा मैं आप लोगों को दिखा दूं क्यूंकि मैं कभी जिसे मैं बेडरूम क्लीन की हूं या हॉल या कुछ भी तो मैं आप लोगों को कभी नहीं दिखाई हूं कि मैं कैसे क्लीन करती हूं सब कु मैं भी यह सुब काम करती हूं, हमारे यहां काम वाली नहीं आती है, काम वाली हजबिनी रखने के लिए बहुत जीत करते हैं, बट मुझे क्या है, मुझे अपने हाथ से काम पसंद है, चाहे वो बर्तन करना हो, चाहे वो छारू पटका हो, कुछ भी हो, बट वो मुझे अपने हाथों से करना मुझे किसी के हाथ का काम उतना भाता नहीं है इसलिए मैं कपड़े भी मशीन से कम मेरे घर में मशीन भी है बट मैं मशीन से कम दूलती हूं हाथ से ज्यादा तर मैं दूलती हूं और मुझे अपने घर का काम करके बहुत बहुत सुकून मिलता है मज़ा आता है इसी में टाइम पास हो जाता है बच्चे लोग नहीं रहते हैं हस्बेंट जी भी नहीं रहते है तो अपना टाइम पास हो जाता है तो इसको मैं लेके चलती हूं दूसरे वाले रूम में रखके आती हूं फिर आप लोगों से मिलती हूं तो गाइस उस रूम में रख देते हैं क्योंकि बच्चे लोग भी उस रूम में रहते नहीं है और हम लोग भी ज़्यादा थार उस रूम में रहते नहीं है तो दिन भर के लिए ब्लैंकेट दूसरे वाले रूम में रहता है कर देती हूं थोड़ा सा घर अच्छे से ठीक रहता है तो अच्छा लगता है feeling अच्छी आती है इसलिए हमेशा घर को थोड़ा अच्छे से रखना चाहिए बेट सीट वगएर है अच्छे से रहना चाहिए रोज बेट सीट को मैं सेट करती हूं और अपने घर का सारा काम मैं खुद करना परसंद करती हूं मुझे नहीं परसंद है किसी और काम इसके लिए मैं खोदी करती हूं और सबसे पहले सुबर सुबर बच्चे लोग का सोके उठती हूं तो मैं नास्ता बना देती हूं फिर उसके बाद पूरत चले जाते हैं तो जाड़ू पोचा करके मैं आर उसको उठाती हूं उसको भी रेडी करती हूं और उसको भी बेज देती हूं पिर उसके वैद में अराम से हम में हस्बेंट जी अराम से नहाते हैं भगवान जी का पूजा करते हैं और मस्त अराम से ब्रेकफास करते हैं दोनों लोग गप्पे सप्पे मारते हुए बाते करते बहुत मतलब हम दोनों आपस में काफी टाइम स्पन करते हैं और हम दोनों को एक साथ बहुत पसंद है मतलब साथ में रहना सुकूल से इसके लिए इतनी बारिस हो रहे हैं कितना बारिस हो रहा है बट लेकिन गर्मी वै हो रहे थी लेकिन अभी थोड़ा सा मोसम खुला तो गर्मी चालें वापस से गर्मी चालें तो गाइस आप देख सकते हैं मेरा बेट जब मस्त फर्स्स क्लास हो गया क्लिप दिखाती रहूंगी और मा आपसे मिलोंगी ऍसस्ट वीडिओ में तब तक के लिए बाभाई लाइक और सब्सक्राइब टरूहटे प्लीरिओ